Hello everyone, welcome to my YouTube channel Avnish sir. आज हम लोग इस वीडियो में Arithmetic Progressions में Arithmetic Mean को देखने वाले हैं। यानी आज की इस वीडियो में हम लोग क्या देखेंगे तो Arithmetic Mean को देखेंगे। Arithmetic Mean को हम लोग शॉर्टकट में A.M भी बोलते हैं। A.M का मतलब हो गया Arithmetic Mean. तो देखिए Arithmetic Mean क्लियर करते हैं। सबसे पहले हम एक मान लेते कोई एपी लिख रहे हैं, कोई एक एपी लिख रहे हैं जिसका टर्म जो है यहाँ पे थ्री है, सिक्स है, नाइन है, ट्वेल्व है एंड सो ऑन है। तो आपको पता है कि एपी में जो है एक पार्टिकुलर नंबर ऐड होते जाता है। जैसे यहाँ देख रहे हैं थ्री के बाद क्या है सिक्स यानी थ्री बढ़ गया, फिर इसके बाद नाइन यानी थ्री बढ़ गया, फिर इसके बाद ट्वेल्व यानी थ्री बढ़ गया, यानी एक पार्टिकुलर नंबर जो है सब में ऐड होते जा रहा है। अब इस एपी में से क्या करना है कि कोई तीन कंसेक्यूटिव टर्म आपको ले लेना है। जैसे यहाँ से हम ले लिए लगातार, यानी तीन को कंसेक्यूटिव टर्म ले लेना है। लेने के बाद जो फर्स्ट एंड लास्ट टर्म है इन दोनों को ऐड कर देना है। तो देखिए थ्री और सिक्स, थ्री और नाइन ऐड कीजिएगा तो क्या आएगा ट्वेल्व, और उसका हाफ कर देना है यानी कि क्या आ जाएगा सिक्स, यानी बीच वाला टर्म आ गया। इसके बाद मान लेते हैं मेरा मन हुआ कि हम यहाँ से तीन गो टर्म ले लें, यानी सिक्स नाइन ट्वेल्व ये तीनों टर्म ले लिए। तो फर्स्ट टर्म क्या है सिक्स है, लास्ट टर्म क्या है ट्वेल्व, दोनों का ऐड कर लिए एटीन, उसका हाफ कर दिए तो क्या आ जाएगा नाइन आ जाएगा। और भी एग्जाम्पल्स आपको हम दिखा रहे हैं। देखिए जैसे कि एपी हम ले रहे हैं, इसका टर्म है five, ten, fifteen, twenty, twenty five, thirty ऐसे करके ले रहे हैं। इसके बाद आपको हम क्या बोले कि आप बीच में या फिर कहीं से भी चाहे तीन वो टर्म लेना है, तीनों कंसेक्यूटिव होना चाहिए यानी कि लगातार होना चाहिए। जैसे कि मान लेते हैं हम यहाँ से तीनों टर्म ले लिए। अब इसमें फर्स्ट टर्म क्या है फिफ्टीन, लास्ट टर्म क्या है तो ट्वेंटी फाइव, इन दोनों का सम कीजिएगा तो क्या आ जाएगा फोर्टी, और उसका हाफ कर दीजिएगा तो बीच वाला टर्म आ जाएगा। अब होता क्या है कि कोई भी एपी में तीन वो टर्म ले लिए तो फर्स्ट एंड लास्ट टर्म का सम जो होता है उसका हाफ बीच वाले टर्म के इक्वल होता है। तो बीच वाला जो टर्म होता है इसी को हम लोग Arithmetic Mean बोलते हैं, जिसको हम लोग ए डॉट एम डॉट से डिनोट करते हैं। अब देखिए Arithmetic Mean के लिए अगर हम फॉर्मूला लिखना चाहते हैं तो कैसे लिखेंगे। आपको पता है कि कोई भी एपी है उसमें कॉमन डिफरेंस क्या होता है सेम होता है, यानी कोई भी दो कंसेक्यूटिव टर्म लेकर के आप कॉमन डिफरेंस निकालते हैं तो सारे कंडीशन में सेम होता है, इसलिए तो एपी है। तो सबसे पहले हम सपोज कर लेते हैं ए स्मॉल ए है, फिर कैपिटल ए बी। तो देखिए यहाँ पे बीच में कैपिटल ए इसलिए डाले हैं क्योंकि अभी आपको बताया कि तीन टर्म लगातार लेते हैं तो बीच वाला जो टर्म होता है वही Arithmetic Mean होता है। तो Arithmetic Mean को हम लोग कैपिटल ए से भी डिनोट करते हैं, इसलिए बीच में कैपिटल ए डाल दिए। तो सपोज कर लिए small a comma capital A comma small b are in A P, यानी जो है एपी में है। तो एपी में जब है तो इस एपी के फर्स्ट टर्म के बारे में बात करते हैं तो फर्स्ट टर्म आपका क्या हो जाएगा स्मॉल ए हो जाएगा। सेकेंड टर्म के बारे में बात करते हैं तो कैपिटल ए हो जाएगा, और थर्ड टर्म के बारे में बात करते हैं तो स्मॉल बी हो जाएगा। तो आपको पता है एपी के कंडीशन से कि A two minus A one equal होता है किसके, तो A three minus A two के।
अब देखिए यहाँ ए टू जो है कैपिटल ए है, माइनस ए वन जो है तो स्मॉल ए है, इक्वल ए थ्री जो है स्मॉल बी है, और ए टू जो है ए टू कैपिटल ए है। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, ए ये माइनस ए इधर आएगा तो प्लस ए, ये माइनस ए स्मॉल में इधर आके प्लस ए प्लस क्या हो जाएगा तो बी हो जाएगा। ए ए ऐड कर लेंगे तो टू ए हो जाएगा, इक्वल क्या हो जाएगा ए प्लस बी हो जाएगा। यानी ए पी में जो तीन कंसेक्यूटिव टर्म है उसमें ऐसा ही बोल सकते हैं कि बीच वाले टर्म का टू टाइम्स बाकी दोनों टर्म के सम के क्या होता है इक्वल होता है। या फिर इसी चीज़ को हम यहाँ से चाहें तो लिख सकते हैं capital A equal small A plus small B by two हो जाएगा। इसी ए को हम लोग क्या बोलते हैं तो Arithmetic Mean बोलते हैं। आप इसको चाहें तो ऐसे भी लिख सकते हैं ए एम, एम का मतलब हो गया Arithmetic Mean इक्वल क्या हो जाएगा तो A plus B by two हो गया। तो आपको ध्यान रखना है कि कोई भी एपी दिया हुआ उसमें जहां आपको मर्जी हो वहां आप कोई तीन कंसेक्यूटिव टर्म ले लीजिए। तो फर्स्ट एंड लास्ट सम का हाफ जो है बीच वाले टर्म के क्या होता है इक्वल होता है। First term and last term का जो सम का हाफ होता है बीच वाले टर्म के इक्वल होता है, और बीच वाले टर्म को ही हम लोग Arithmetic Mean बोलते हैं, यानी कैपिटल ए से डिनोट करते हैं या फिर उसको एम बोल सकते हैं। तो इस वीडियो को देखने के बाद Arithmetic Mean यानी अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में Arithmetic Mean क्या होता है ये आपको अच्छा से समझ में आ गया होगा, ऐसा हम उम्मीद करते हैं। यदि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और कमेंट करना ना भूलें, पॉसिबल है तो शेयर भी करें, और नए हमारे चैनल पे तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में। Thank you.